हेलो एवरीवन, सो ये लेक्चर आपके बीएससी थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए है और इसमें हम बात कर रहे हैं quntum mechanics की। और आज हम जो बात करेंगे वो है श्रोडिंजर इक्वेशन। सो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सो श्रोडिंजर इक्वेशन ये आपके श्रोडिंजर का पिक्चर है। तो श्रोडिंजर इक्वेशन की इम्पोर्टेंस उतनी ही है आपके quntum mechanics में जितनी क्लासिकल मैकेनिक्स में आपके F is equals to M A, जिसको जो मोशन की इक्वेशन होती है उसकी वैल्यू होती है। जितना टाइम आप वो, जितनी वैल्यू उसकी है, आप बहुत हर एक, हर प्रॉब्लम में उसको यूज़ करते हैं लगभग। तो वही इम्पोर्टेंस आपके श्रोडिंजर इक्वेशन की quntum mechanics में है। तो श्रोडिंजर साइंटिस्ट थे तो उन्होंने ये इक्वेशन डिराइव की थी। सो आज हम दो तरह की श्रोडिंजर इक्वेशन देखेंगे, एक टाइम डिपेंडेंट जो कला आपके टाइम पे निर्भर करती है और एक टाइम इंडिपेंडेंट जो टाइम पे डिपेंड नहीं करती है। सो, सबसे पहले हम देखेंगे time dependent Schrodinger equation. So last class में हमने एक पीरियोडिक कोई भी कोई भी फंक्शन होता है, इसकी जगह कोई अगर आप कोई भी फंक्शन ले पीरियोडिक फंक्शन जो एक्स और टी में हो तो उसके लिए सेम इक्वेशन आप इक्वेट कर सकते हैं। तो वो इक्वेशन ही फॉलो करेगा। वी आपका यहाँ वेलोसिटी है, साई आपका यहाँ वेव फंक्शन है और टी यहाँ आपका टाइम है, एक्स यहाँ आपका डायरेक्शन है, ठीक है। और इसके लिए जो सॉल्यूशन आता है वो हमारा ये था और इसको हमने के की वैल्यू पुट के की वैल्यू और ओमेगा की वैल्यू हमने कैलकुलेट करके इसमें पुट की थी, तो इसका सॉल्यूशन फाइनली हमारा ये मिलता है। So time dependent Schrodinger equation आपकी क्या होती है, तो हमने एक एम मास, एक एम द्रव्यमान का एक पार्टिकल लिया है जो एक्स डायरेक्शन में मूव कर रहा है, कंजर्वेटिव फोर्स है, ठीक है। और जस्ट अ सेकेंड, सो जिसकी पोटेंशियल एनर्जी, मोमेंटम सभी हम एक्स डायरेक्शन में लेंगे और टोटल एनर्जी और जो पार्टिकल की होगी वो पोटेंशियल एनर्जी प्लस उसकी काइनेटिक एनर्जी होगी, ठीक है। सो हम पहले सिंपलेस्ट केस लेते हैं जिसमें हम वन डी मोशन की ही बात करते हैं सिर्फ, और हमने डायरेक्शन चूज़ की है एक्स। तो आप इस इक्वेशन को अगर टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, जो हमने लास्ट क्लास में देखा था कि हमने जो इक्वेशन निकाले थे हैमिल्टन ऑपरेटर जो हमने निकाला था, तो वही मेथड वही चीज़ें हम इसमें करेंगे कि साई का टी के रेस्पेक्ट में हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो हमको ये मिलेगा, ठीक है। टी के रिस्पेक्ट में अगर आप करेंगे तो आ, क्योंकि पार्शियल डिफरेंशिएशन इसलिए क्योंकि हमने ये कब किया है, जब आपका x को कांस्टेंट मान के, ठीक है। इसमें दो वेरिएबल हैं t और x आपके, तो पार्शियल डिफरेंशिएशन में क्या होता है, जब आप एक क्वांटिटी को कांस्टेंट मारते हैं और दूसरी के रिस्पेक्ट में आप क्या करते हैं, डिफरेंशिएशन, तो आप उसको पार्शियल डिफरेंशिएशन बोलते हैं। तो साई का टी के रिस्पेक्ट में क्या है, जब हमने एक्स को कांस्टेंट माना है तो del psi upon del T निकाला और उधर से आप देखेंगे माइनस का आई ई एच कट आपका आएगा और ये आपका वेव फंक्शन आ गया, तो इसकी जगह हमने साई लिख दिया। नेक्स्ट जो हमें करना है तो del psi upon del T जो आपके आएंगे, तो आपने इसकी जगह ई साई जो है, तो जैसे हमने ई साई की वैल्यू निकाल ली है, तो ई की ई साई की वैल्यू आपके आ गई आयोटा एच का del psi upon del T, तो ये हमने लास्ट लेक्चर में भी देखा था। तो इसी तरह से आप इक्वेशन को अगर पार्शियल डिफरेंशिएशन को एक्स के रेस्पेक्ट में, ये गलत लिख रहा है यहाँ, एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, डिफ्रेंशिएशन इसका करेंगे, अवकलन करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में, तो आपका टी को यहाँ कांस्टेंट माना है तो इसका ज़ीरो होगा और इसका iota P x upon H cut होगा। फिर del psi upon del x, इसको साई लिख देंगे और आयोटा पी एक्स, और इसका टू टाइम हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो आपको ये इक्वेशन मिलेगी, और इधर हम फिर से del psi upon del x की वैल्यू रख देंगे तो आपको पी एक्स स्क्वायर की वैल्यू मिलेगी। और वही अकॉर्डिंग टू क्लासिकल मैकेनिक्स आप जानते हैं कि टोटल एनर्जी आपकी किसके बराबर होती है, potential energy plus kinetic energy. तो पी एक्स स्क्वायर इसको साई से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि ये क्या है, ऑपरेटर है, तो इसको साई से मल्टीप्लाई करेंगे और पी एक्स स्क्वायर साई की वैल्यू, we साई की वैल्यू और ई साई की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ आयोटा एच का del psi upon del T minus का iota H cut, sorry iota H, sorry H cut square minus का two m del two psi upon del x square plus V, V आपका पोटेंशियल है और साई, ये आपकी इक्वेशन जो आती है इसको लर्न कर रखना है, ये आपकी यूज़ में आती है। देखो ये टाइम का यहाँ फंक्शन आ रहा है तो ये आपकी टाइम डिपेंडेंट श्रोडिंजर इक्वेशन है। तो श्रोडिंजर ने ये वाली इक्वेशन दी थी, ओके। तो ये आपकी सिर्फ किसके लिए है, एक्स डायरेक्शन में अगर आपका पार्टिकल मूव कर रहा है, ठीक है। तो हमने सबसे सिंपलेस्ट केस लिया है कि जब आपका वन डी मोशन है कि हमने सिर्फ एक ही डायरेक्शन में आपका मूव कर रहा है, या तो वो ऐसे मूव कर सकता है अगर हम इसको एक्स डायरेक्शन माने, या फिर वो ऐसे मूव कर सकता है, प्लस एक्स और माइनस एक्स, ऊपर नीचे या फिर बाहर की तरफ जेड डायरेक्शन में इधर मूव नहीं कर सकता है, ओके। तो ये आपकी टाइम डिपेंडेंट हो गई। फ्री पार्टिकल आपका क्या होता है, तो फ्री पार्टिकल के लिए आपके क्या होता है, जो अगर किसी पार्टिकल के पास एनर्जी में सिर्फ उसके पास काइनेटिक एनर्जी है, ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी उसकी क्या है, ज़ीरो है, तो आपका फ्री पार्टिकल होता है। तो फ्री पार्टिकल के लिए आप पोटेंशियल क्या लेंगे, ज़ीरो। तो पोटेंशियल एनर्जी फ्री पार्टिकल के लिए क्या होती है, ज़ीरो, और उसके पास सिर्फ कौन सी एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी। तो वी की वैल्यू ज़ीरो कर देंगे तो आपके लिए, आपके पास ये इक्वेशन किसके लिए आ जाएगी, फ्री पार्टिकल के लिए।
ओके, और अगर आप इसी इक्वेशन को थ्री डी थ्री डायमेंशन के लिए लिखना चाहेंगे तो del two psi x square, तो सिंपली आपको यहाँ तीनों डायरेक्शन के लिए लिख देना है del two psi upon del y square, और इसको आप क्या बोलते हैं, डेल स्क्वायर, ठीक है। ऐसा कुछ सिंबल आता है आपका ये। तो three D three three dimension के लिए ये आपकी इक्वेशन होगी, टाइम डिपेंडेंट इक्वेशन। और सिंपली वही अगर आपको आ, अगर आपको इसको फ्री पार्टिकल के लिए लिखना है थ्री डी मोशन में, तो v is equals to क्या कर दो, ज़ीरो कर दो, तो ये आपके फ्री पार्टिकल के लिए हो जाएगी। तो आपको पता है कि हैमिल्टन ऑपरेटर जो हमने निकाला था वो क्या था, ये आया था, तो इसकी जगह हम क्या रख सकते हैं, अगर आपको शॉर्ट फॉर्म में लिखना है तो ये आप ऐसे लिख सकते हैं। तो आपसे पूछे कोई टाइम डिपेंडेंट आपकी श्रोडिंगर इक्वेशन क्या है, तो आपको ये लिखना है। ओके, तो इसमें टाइम डिपेंडेंसी आपको दिख रही है कि साई आपका किस पे डिपेंड कर रहा है, टी पे। तो टाइम इंडिपेंडेंट आप कैसे निकालेंगे इक्वेशन, तो कुछ आपके जो आपके जो केसेस होते हैं उनमें क्या होता है कि पोटेंशियल एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी स्थैतिक जो आपकी ऊर्जा होती है वो टाइम पे डिपेंड नहीं करती है, मतलब वो सिर्फ एक्स का फंक्शन नहीं है, वो सिर्फ एक्स का फंक्शन होती है। देखो जो आपकी पोटेंशियल एनर्जी है वो टाइम के साथ भी चेंज हो सकती है, वो एक्स का फंक्शन भी हो सकती है और टी दोनों का फंक्शन हो सकती है, ठीक है। लेकिन अगर वो सिर्फ एक्स का फंक्शन है, ठीक है, तो ऐसी ऐसे सिचुएशन के लिए जो हम इक्वेशन लिखेंगे वो हमारी क्या आएगी, वो हमारी आएगी टाइम इंडिपेंडेंट हमारी जो वेव इक्वेशन आएगी, ठीक है। तो हमने सिंपली वही केस लिया है कि एक्स डायरेक्शन में हमने एक पार्टिकल का लिया है जो फोर्स के अंडर मूव कर रहा है, ठीक है, उसके पास पोटेंशियल एनर्जी भी है और टाइम के साथ चेंज नहीं हो रही है, सिर्फ वो किसका फंक्शन है, पोटेंशियल आपके एक्स का, ठीक है। और जो मोमेंटम लिया है वो एक्स डायरेक्शन में लिया है, टोटल एनर्जी आपकी ई ली है, ठीक है। जो आपका साई है, जो आपका वेव फंक्शन है, ठीक है, वो एक्स और टी दोनों का फंक्शन है, ठीक है। तो आप एक्स के पार्ट को और टी के पार्ट को अलग कर सकते हो। तो ये आपका एक्स पे डिपेंडेंसी को शो कर रहा है और जो आपका टाइम के साथ चेंज हो रहा है वो कुछ इस तरह से हो रहा है। तो ई की power minus iota E small t upon h cut, तो आपका साई कुछ इस तरह से है। तो ये वाला पार्ट आपका किस पे डिपेंड कर रहा है, एक्स पे, और ये वाला आपका टाइम डिपेंडेंट पार्ट है और ये आपका पोजीशन डिपेंडेंट पार्ट है। अब क्या करेंगे, जो हमने इक्वेशन निकाली थी, ये आपकी इक्वेशन है टाइम डिपेंडेंट वाली, तो वन डायमेंशन के लिए इसको ये लिख देंगे। अब इसमें क्या करेंगे हम, इसकी वैल्यू क्या करेंगे, पुट करेंगे साई एक्स टी की वैल्यू। तो सिंपली टी का देखो ये तो बाहर आ जाएगा और टी के रेस्पेक्ट में करेंगे तो माइनस का आयोटा ई और टी की वैल्यू वन, टी वन हो जाएगा अपॉन एच कट। तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपके पास ये आ जाएगा। सेकंड जो आपका है उसमें आपको एक्स स्क्वायर के रिस्पेक्ट में करना है, तो सिंपली आपका ये चीज़ तो टर्म तो क्या आ जाएगी, बाहर आ जाएगी। तो देखो ये टर्म तो आपके बाहर आ गई, we x I x ये लिख दिया, ठीक है। एक्स वाली टर्म आपके अंदर ही रह गई, एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे, और जो आपकी ये वाली टर्म है वो क्या आ गई, बाहर आ गई। और इसको आप जो लिख सकते हैं ये सिंपली आपने एच कट स्क्वायर, ये वाला पार्ट तो कुछ इस तरह ही रहेगा, तो ये दोनों इधर से क्या हो जाएंगे, कैंसिल, ओके। और आयोटा, आयोटा माइनस आयोटा मिलके क्या बन जाएगा, वन, और एच कट से क्या कैंसिल हो गया, एच कट कैंसिल हो गया। सो आपके पास सिंपली क्या बचा, ई साई एक्स, और इसको आप इधर की तरफ ले आएंगे तो H cut square two M del two psi upon del x square plus E minus V psi is equals to zero. ये आपकी टाइम इंडिपेंडेंट इक्वेशन है। किस डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में। जब आपका पोटेंशियल एनर्जी किस पे डिपेंड कर रही है, सिर्फ एक्स पे, टाइम पे डिपेंड। आपका पोटेंशियल जो है वो सिर्फ एक्स का फंक्शन है, वो टाइम का फंक्शन नहीं है, ठीक है। सो सिंपली इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, या तो ऐसे याद कर लो या फिर ऐसे याद कर लेते हैं। तो ज़्यादातर जो आपके फॉर्म आपको देखने को मिलेगी वो ये मिलेगी, और हमको आगे वही करना है कि इसको, अ, थ्री डायमेंशन में लिखना है और फ्री पार्टिकल के लिखना है। तो देखते हैं कि थ्री डायमेंशन में इसका क्या होगा। तो थ्री डायमेंशन के लिए जो वेव फंक्शन होगा वो पहले एक्स का हम यूज़ कर रहे थे क्योंकि सिर्फ एक्स डायरेक्शन ली थी। आर यहाँ किसको शो करता है, आर एक्स वाई जेड तीनों डायरेक्शन को आपको शो कर रहा है। तो ये आपका स्पेस का फंक्शन है, थ्री डी स्पेस का, और ये आपका टाइम का फंक्शन हो गया। सिंपली वही प्रोसेस हमें रिपीट करना है। तो आपके पास जो इक्वेशन आएगी वो कुछ ये आएगी, ओके। सो ये आपकी क्या है, थ्री डायमेंशन में आपकी वेव इक्वेशन है, ठीक है। टाइम इंडिपेंडेंट आपकी है, कोई भी आपको दिख रहा है कि टाइम के साथ कोई भी चेंजेस नहीं हो रहा है। जो आपका पोटेंशियल एनर्जी है वो किसका फंक्शन है, सिर्फ एक्स का। तो सिंपली आप इसको ब्रैकेट में एक्स भी करके या फिर आर भी करके लिख सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ थ्री डी की बात करें तो यहाँ हम आर लिखेंगे, ओके। अगर फ्री पार्टिकल के लिए आपको लिखना है तो इसको हम क्या लिखेंगे, फ्री पार्टिकल में आपकी काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, सिर्फ काइनेटिक एनर्जी होती है, पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, ज़ीरो। तो सिंपली देखो फ्री पार्टिकल के लिए ये आपकी इक्वेशन कुछ इस तरह से आएगी। तो ये आपकी, अ, श्रोडिंगर इक्वेशन है थ्री डी में, किसके लिए, फ्री पार्टिकल के लिए। सो नेक्स्ट जो हम चीज़ कवर करेंगे वो है प्रॉपर्टीज़ ऑफ वेव फंक्शन। तो आपका कोई भी वेव फंक्शन, उसको क्या-क्या चीज़ें फॉलो करना ज़रूरी है, मतलब कोई भी फंक्शन, जैसे कोई भी आपका पीरियोडिक फंक्शन है आप उसको वेव फंक्शन नहीं बोल सकते, तो उसको क्या-क्या चीज़ें उसको फॉलो करनी चाहिए, तो उसके बाद हम बात करेंगे। It must be, uh, finite for all values, ठीक है। तो इसके कोई हमेशा फाइनाइट वैल्यू होनी चाहिए। फाइनाइट वैल्यू से मतलब क्या है कि कहीं भी आपका वेव फंक्शन इनफाइनाइट नहीं होना चाहिए, ठीक है।
तो इनफाइनाइट हो गया तो क्या हो जाएगा उससे? तो इनफाइनाइट से क्या प्रॉब्लम है? इनफाइनाइट हो गया तो आपके उसके, जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस क्लासेस में बताया है कि जो साई स्क्वायर जो आपका होता है, साई एक्स स्क्वायर, जो साई का वेव फंक्शन का जो स्क्वायर होता है वो आपके किसी पार्टिकल के किसी पोजीशन में पाए जाने की प्रोबेबिलिटी को शो करता है, साई का स्क्वायर। सिंपली साई का कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं होता, लेकिन अगर आप साई का स्क्वायर करेंगे तो आपके प्रोबेबिलिटी को शो करेगा। मान लो ये आपका वेव फंक्शन है, ठीक है, इसका साई स्क्वायर अगर हम लिखेंगे तो वो कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है, ओके। सो ये आपका वेव फंक्शन है जिसको हमने ऐसे ड्रॉ किया है, ठीक है, ये आपका उसका स्क्वायर है, ये साई स्क्वायर की वैल्यू है आपके। तो देखो इसके पाए जाने की प्रोबेबिलिटी देखो यहाँ क्या है, ज़ीरो है, और यहाँ क्या है, मैक्सिमम है, ठीक है, मैक्सिमम है। ऐसा नहीं है कि पार्टिकल यहीं पाया जाएगा, पार्टिकल आपका यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम कहाँ है, यहाँ है। तो साई स्क्वायर आपका क्या बता रहा है कि देखो हम अकॉर्डिंग टू अनसर्टेन प्रिंसिपल उसकी एग्जैक्ट पोजीशन तो नहीं फाइंड कर सकते, लेकिन हम ये बता सकते हैं कि आपका पार्टिकल मोस्ट प्रोबेबली कहाँ होगा, प्रोबेबिलिटी बता सकते हैं कि उसके पाए जाने की प्रोबेबिलिटी यहाँ होगी। तो अगर ये आपकी फाइनाइट वैल्यू नहीं होंगी तो ये आपका फाइनाइट नहीं आएगा, ठीक है, उसकी कोई पोजीशन फाइनाइट नहीं आएगी, इनफाइनाइट पोजीशन आएगी। तो ऐसा हो नहीं सकता कि आपके पार्टिकल इनफाइनाइट हो, ठीक है। तो इस तरह से आपका फर्स्ट ये कंडीशन फॉलो करना चाहिए, it must be value single valued everywhere. Single value everywhere मतलब क्या कि मान लो आपका कोई वेव फंक्शन, ये मैंने साई एक्स ड्रॉ किया, ये साई फंक्शन है, ये एक्स डायरेक्शन है, ठीक है। मान लो कोई ये फंक्शन आपका कुछ इस तरह से है, ठीक है, ये आपका एक्स है, ये आपकी एक्स डायरेक्शन है, ये एक्स है, और इस तरफ हमने क्या लिया है, साई लिया है, ओके। तो देखो इस वाले पॉइंट पे, इस वाले एक पोजीशन पे आपका पार्टिकल यहाँ भी पाया जा सकता है और यहाँ भी पाया जा सकता है, ठीक है। तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि एक ही टाइम पे पार्टिकल यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो आपका क्या होना चाहिए, सिंगल वैल्यूड होना चाहिए। तो इस तरह का कोई भी फंक्शन आपका वेव फंक्शन नहीं होगा, ओके, ये क्लियर है। It must be continuous everywhere, तो डिसकंटिन्यूटी नहीं होनी चाहिए। जैसे आपका वेव फंक्शन सिमिलरली यहाँ एक्स लिया है, यहाँ हमने ये लिया है, तो मान लो ये है कुछ इस तरह का फंक्शन है, सॉरी मुझसे ये, ये लाइन इधर नहीं है, ठीक है। तो आप देखेंगे कि ये वाला फंक्शन जो है आपका, ठीक है, ये आपका वेव फंक्शन है, ये लाइन इसको मैं फिर से ड्रॉ कर देती हूँ, कुछ इस तरह का है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि इस पॉइंट पे आपके क्या है, डिसकंटिन्यूटी है। तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि आपका फंक्शन क्या है, डिसकंटिन्यूअस है, तो आपका फंक्शन हमेशा क्या होना चाहिए, कंटिन्यूअस होना चाहिए। पार्शियल डेरिवेटिव जो हम del psi upon del x, del psi upon del y, del psi upon del z है और एक्स वाई जेड है, ये आपके क्या होने चाहिए, सिंगल वैल्यू और कंटिन्यूअस होने चाहिए, ठीक है। तो ये भी आपके सिंगल वैल्यू कंटिन्यूअस होने चाहिए। तो कंटिन्यूटी का क्या रिलेशन है कि अगर कंटिन्यूअस नहीं होंगे तो del two psi upon del x square आपका क्या होगा, वो डिसकंटिन्यूड होगा, उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, इनफाइनाइट हो जाएगी। ओके, तो वो आपके दिक्कत करेगा, क्योंकि आपके जो आपने देखा कि जो आपकी श्रोडिंजर वेव इक्वेशन है, ठीक है, उसमें आपके क्या आ रहा है, डबल डेरिवेटिव आ रहा है, तो ये आपका इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक है। तो आपकी इस इक्वेशन को कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है। तो इसलिए आपका del psi upon del x, del psi upon del y, ये भी आपके क्या होने चाहिए, सिंगल वैल्यू ऑफ कंटिन्यूस होने चाहिए। अगर ये कंटिन्यूस नहीं है तो आपके क्या होते हैं, डिसकंटिन्यूटी आ जाएगी और del two psi upon del x square की वैल्यू क्या आ जाएगी, इनफाइनाइट आ जाएगी। तो इस तरह से आपकी ये कंडीशन फॉलो करनी चाहिए, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो जो हमने वे, जो आपकी वेव इक्वेशन है, इसके कोई एक सॉल्यूशन नहीं होंगे, काफ़ी सारे सॉल्यूशन होंगे। तो अगर इसके सॉल्यूशन काफ़ी सारे हैं, psi one, psi two, psi n, ठीक है, ये सारे श्रोडिंजर इक्वेशन के सॉल्यूशन है, तो हम इनको इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है, लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में, ठीक है, क्योंकि हमें पता है कि आपका साई क्या है, कोई डेफिनेट पोजीशन तो है नहीं कि आपका यहीं पाया जाएगा तो उसका कोई एक सॉल्यूशन मिलेगा। सो, हमारे पास बहुत सारे सॉल्यूशन होंगे और उन सब सॉल्यूशन को हम कैसे लिखेंगे, लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में। तो साई वन भी आपका सॉल्यूशन है, साई टू भी है, और सी वन सी टू इनसे मल्टीप्लाई करके ये आपका लीनियर कॉम्बिनेशन के रूप में लिख सकते हैं, ठीक है। सो किसमें कितना पाया जाएगा, जैसा मैंने आपको इधर बताया था कि मान लो आपका प्रोबेबिलिटी का जो फंक्शन आ रहा है वो कुछ इस तरह से आ रहा है, ठीक है। तो देखो इसके आपके एक सॉल्यूशन नहीं है, अगर आप पोजीशन निकालोगे तो उसका कोई एक सॉल्यूशन नहीं है। देखो उसके पाए जाने की प्रोबेबिलिटी आप कह सकते हो कि मैक्सिमम, अगर ये पीक सबसे ऊंचा है तो हम कह सकते हैं कि मैक्सिमम यहाँ पाया जाएगा, मैक्सिमम चांसेस है कि वो यहाँ पाया जाए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो बाकी जगह नहीं पाया जा सकता, वो बाकी जगह भी पाया जा सकता है। तो इसका कोई एक डेफिनेट सॉल्यूशन नहीं होगा, इसके काफ़ी सारे सॉल्यूशन होंगे। तो psi one, psi two, psi three, psi n, ऐसे खूब सारे सॉल्यूशन हो सकते हैं। तो उन सारे सॉल्यूशन को हम लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है। तो ये आपका पूरा सॉल्यूशन होता है, ओके। तो ये सॉल्यूशन होता है। तो ये आपके क्या होते हैं, प्रॉपर्टीज़ हैं। सो इनको हमेशा लर्न रखना है, ओके। सो आज के लिए आप इतना ही। और आज का आपका क्वेश्चन है write down the properties of wave function. तो आपको वेव फंक्शन की प्रॉपर्टीज़ लिखनी है, तो क्या-क्या होती हैं, और उनके साथ उनके रीजंस भी लिखने हैं कि वो ऐसा, ये प्रॉपर्टीज़ आपकी क्या होनी चाहिए। So thank you.